आज का भगवत चिंतन जो तो को कांटा बुवे संत असंत मरम तुम जान हूँ तिन हकर सहज स्वभाव बखान हूँ श्री रामचरित मानस के सब्तम सौपान उत्तरा कांड का यह प्रसंग है पक्षी राज श्री गरुड जी भक्तराज श्री काग भुशुंडी जी से अनेक प्रशन करते हैं उनमें से एक प्रशन यहा है गरुड जी पूछते हैं श्री काग भुशुंड जी आप संतों और असंतों के मरम से अच्छी तरह परिचित है इसलिए उनके सहत स्वभाव का वर्णन करे संत के स्वभाव और असंत के स्वभाव से ही उनकी पहचान होती है जिन संतों के लिए भगवान कहते है मोही ते अधिक संत करी लेखा बालो मुझसे अधिक संतों को समझे तो उन संतों का स्वभाव कैसा होता है कुरुपा कर बताए इसमें कहा गया है कि श्री गरूड जी संतों और असंतों का सहस्वभाव ऐसे समझो जैसे चंदन का व्रुक्ष और लोहे का शस्त्रफ फरसा अब किसी ने फरसा चलाया और बंदन कटने लगा फरसे ने चंदन के व्रुक्ष को काट दिया चंदन ने क्या किया? चंदन के पास सुगंद थी फरसे ने चंदन को काटा तो फरसे को सुगंद मिल गई चंदन ने कटकर भी अपने सुगंद फरसे को दी इसका अर्थ क्या है? कहा संत वह है जो अपना विरोध करने वाले को भी अपने सत्संग की सुगंद देता है अपना विरोध करने वाले को भी जो अपने सुगंद दे वह संत और असंत कौन है बोले जो अपने को सुगंद दे उसी को काटने की प्रक्रिया जो करे वह असंत निजगुन देई सुगंद बसाई देखो एक ने काटा और दूसरे ने सुगंद दी सुगंद देने वाला चंदन संथ की तरह है चंदन के वरुक्ष को काटने वाला फरसा असंथ की तरह है पर आप एक बात याद रखे चंदन ने भले ही फरसे का विरोध न किया हो संथ ने भले ही असंथ का विरोध न किया हो लेकिन असंद के द्वारा जब संद पर अत्याचार होता है तो भगवान सहन नहीं करते और यही कारण है कि संद को संदमान मिला किस रूप में? ताते सुर सिंसन चढ़त जगवल्लब शरिखंड चंदन कटा और लकडी के छोटे छोटे टुकडे बनाये गए और पत्थर पर रगड कर चंदन उतारा गया तो चंदन कहां लगाया गया? देवताओ के सिर पर चंदन को भगवान ने भी सिर पर चढ़ा लिया और जिसने चंदन का खंडन किया था उस फरसे को सजा क्या मिली? कहा इस फरसे की धार अपैनी नहीं है तीखी नहीं है तो क्या करे? कहा पहले आग में डालो इसको तो फरसे को आग में डाला गया और आग में जला कर जब वहलाल हो गया तो फिर हथोड़े से उसको पीटना शुरू किया धार निकालने के लिए बोलो संत ने तो विरोध नहीं किया असंत का लेकिन असंत का हाल यही होता है और चंदन मिट कर भी भगवान के सिर पर पहुँच जाता है इसलिए संत वह है जो अपने विरोध करने वाले का भी विरोध न करे इसलिए संत कबीर कहते हैं जो तो को काटा बुए ताही बोव तो फूल तो को फूल के फूल है वाको है तिर्शूल श्रीक अबिर्दाजी कहते हैं जो तुम्हारे मार्ग में काटा बोव तुम उसके लिए फूल बो जो तुम्हें काटे की चुभन दे तुम उसे फूल की सुगंद दो परिणाम क्या होगा जो तुमने बोया है बद तुमें मिलेगा तुमने फूल बोय है तो तुमें फूल मिलेंगे उसने कांटे बोय है तो उसे कांटे मिलेंगे तो को फूल के फूल है वाको है तिरशूल